Hello everyone, welcome to JD classes. आज हम लोग शुरू करने वाले हैं chapter four, finite and infinite sequences. So what is a sequence? A set of numbers arranged in a definite order according to some definite rule is called a sequence. Sequence का मतलब क्या होता है? कोई भी सेट ऑफ नंबर्स कुछ डेफिनेट रूल्स को फॉलो करता है, जैसे थ्री फाइव सेवन नाइन करके एक सेट ऑफ नंबर्स दिया हुआ है। क्या ये एक सीक्वेंस है? बिल्कुल, क्योंकि दोनों नंबर को अगर आप देखें, इन दोनों के बीच में टू का डिफरेंस है, इन दोनों के बीच में भी टू का डिफरेंस है, इन दोनों के बीच में भी टू का डिफरेंस है। तो ये एक पर्टिकुलर ऑर्डर को फॉलो करता है। अगर आप देखेंगे one minus half, one by four, minus one by eight, तो यहाँ पे वन के बाद जितने भी नंबर आए हैं उनको माइनस हाफ के साथ मल्टीप्लाई किया गया है। तो उस तरीके से पहले में इसका माइनस हाफ आया, फिर इसको माइनस हाफ से किया तो वन बाई फोर आएगा, फिर इसको माइनस हाफ से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन बाई एट, ऐसे करके पर्टिकुलर सीक्वेंस को फॉलो कर रहा है। दूसरा वन फोर नाइन सिक्सटीन, तो ये भी एक पर्टिकुलर सीक्वेंस है, क्योंकि यहाँ पे वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, ऐसे करते करते जाएगा, फाइव का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर, ये भी एक सीक्वेंस है। अब इन सीक्वेंस को जानने के बाद अब हमें ये जानना होगा कौन सा सीक्वेंस एक एपी कहलाता है, मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में ये होता है कि हम उसमें किसी टर्म को जैसे थ्री फाइव सेवन नाइन से बढ़ते गया, पहला टर्म क्या है, इसको बोलते हैं ए, और पहले टर्म का ए हो गया और दूसरा टर्म कोई है उसको मान लो ए वन, ये है तो आपका ए टू। इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, वो डिफरेंस है आपका A two minus A one करते हैं, मतलब five minus three equals to two, वो कॉमन डिफरेंस आपका आया है टू। अब दूसरे का भी तुम करोगे, ये ए थ्री है, A three minus A two, इसका मतलब हुआ क्या, seven minus five equals to two, सबका कॉमन डिफरेंस टू हुआ। तो ये जो है जिसमें सबका कॉमन डिफरेंस अर्थमेटिकली हम कर रहे हैं, मतलब कोई मल्टीप्लिकेशन नहीं, सिर्फ डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस पता कर रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे वो चीज़ एपी को फॉलो करता है। लेकिन अगर हम ये कहें कि one four nine sixteen twenty five ऐसे करके जा रहा है, हालांकि ये एक सीक्वेंस है क्योंकि इसका ऑर्डर भी वैसे ही जा रहा है, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, लेकिन ये एक एपी बिल्कुल नहीं है। इसीलिए नहीं है क्योंकि अगर हम इन दोनों के बीच का कॉमन डिफरेंस पता करें तो four minus one is three, लेकिन इन दोनों के बीच का पता करें तो वो d equals to nine minus four is five, जो कि three is not equals to five, ये एक एपी नहीं कहलाएगा। अगर आप किसी भी चीज़ को एपी करना चाहते हैं तो दो चीज़ के बीच का डिफरेंस पता कीजिए, अगर कॉन्स्टेंटली वो कॉमन डिफरेंस सब में सेम है तो वो एपी है, नहीं तो वो नहीं है। अब अगर हम दूसरे टर्म को कुछ और चीज़ समझाते हैं इस एपी में, three five seven nine, nine के बाद इलेवन, Three five seven nine eleven thirteen ऐसे करके इस तरीके से ये नंबर्स जाएगा। इसको हमने क्या बोला था, ए वन, या तो आप इसे टी वन भी बोल सकते हैं। इसको क्या बोला था मैंने, ए टू। ऐसे करते करते आप कहाँ तक जाएंगे, कौन से टर्म तक, एन टर्म तक तो है ए एन। अब आकर इसमें आपको कोई बोले first second third fourth fifth six seventh, तो आपको सेवन्थ टर्म पता करना, मतलब ए सेवन कितना होगा। ऐसे तो सीक्वेंस को फॉलो करते हुए आप बता देंगे फिफ्टीन है, लेकिन अगर एक पर्टिकुलर फॉर्मूला हो जाए तो हमको बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि सिर्फ सेवन ही नहीं, अगर कोई बोले ए सिक्सटीन पता करो, ए नाइनटीन पता करो, तो कैसे पता चलेगा। तो इसके पता करने के लिए हमें एक सीक्वेंस दिया गया है और उसको कैसे पता करना है, ये क्या है, फर्स्ट टर्म थ्री है, दूसरा टर्म क्या है ए टू, ए टू क्या है फाइव है, लेकिन ये ए टू बन कैसे रहा है, थ्री के साथ कॉमन डिफरेंस को ऐड कर रहे हैं हम, जो कि टू है। तो हम ये थ्री आया कहाँ से, ये है फर्स्ट टर्म और ये है डी, तो A two is equals to A one plus D. A three क्या है, उसमें कुछ नहीं हो रहा है सर, फर्स्ट टर्म जैसे कि आपका ए, ए थ्री है उसमें सेवन हो रहा है और वो आ क्या रहा है फाइव प्लस टू, मतलब ए टू प्लस डी, और ए टू क्या है ए वन प्लस डी, इसका मतलब A one plus two D हो गया ये। A three is A one plus two D, A two is A one plus D. अब आते हैं ए फोर के बारे में। ए फोर के बारे में अगर हम आए, A four is A three plus three D हो जाएगा। ऐसे करते करते dot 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 A N is A, A one plus ये ए थ्री होगा, A four is equals to A one plus three D, okay, A one plus N minus one into D. N minus one हमने क्यों किया, क्योंकि अगर आप हर सीक्वेंस में हर एक टर्म में देखेंगे वहाँ पर एक टर्म कम है, अगर यहाँ टू है तो यहाँ वन है, यहाँ थ्री है तो यहाँ टू है, इसको नहीं देखना, इसको देखना, टू है। तो उसी अनुसार हमारा रिलेशन इसी तरीके से निकलेगा, A N equals to A one plus N minus one into D. इस ये हो गया आपका ए पी का फॉर्मूला। कोई भी टर्म और सीक्वेंस को आप पता कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास सीक्वेंस दिया हुआ था, मान लो कोई नया सीक्वेंस ले लें, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस, क्या ये एपी में है? बिल्कुल, क्योंकि इनका कॉमन डिफरेंस फाइव है। अब अगर अगर हम पता करें इसका A hundred term, hundred term पता करने का, तो ए हंड्रेड मतलब कितना हुआ, ए वन तो है, पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं, A one N minus one मतलब hundred minus one ninety nine D. A one हमको पता है पाँच है, ninety nine into five, five plus five nine ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव नाइन ज़ा forty five plus four, four ninety five, that is five hundred term. Five hundred होगा आपका आंसर। मतलब हंड्रेड टर्म जो आएगा आपका, ये फर्स्ट टर्म है, सेकंड टर्म, थर्ड टर्म, उसी तरह हंड्रेड टर्म जो आएगा वो होगा five hundred. I hope you like the video. Please do like and subscribe. I will come up with exercise question in the next video. Thank you.